C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा-3 की पर्यावरण अध्ययन की ध्वनि पाठ्यपुस्तक हमारा अद्भुत संसार। इकाई-4 आस पास है क्या क्या। इकाई के विषय में। इस इकाई में हम उन बहुत सी चीजों का पता लगाएँगे जिन्हें हम बनाते हैं और उनका उपयोग सुविधापूर्वक रहने के लिए करते हैं। हम इन वस्तुओं का अवलोकन करेंगे और जानेंगे कि वो किस चीज से बनी हैं तथा कहाँ से आती हैं। हम उन प्राकृतिक संसाधनों पर गहराई से विचार करेंगे जो हमें ये वस्तुएँ प्रदान करते हैं। हम विभिन्न सामग्रियों के बारे में भी खोज करेंगे और सीखेंगे कि अलग-अलग तरीकों से उनका उपयोग कैसे किया जाता है। इसके अतिरिक्त हम अपने आसपास के अपशिष्ट पदार्थों यानी बेकार पड़ी वस्तुओं का अवलोकन करेंगे और सीखेंगे कि अपने आसपास के परिवेश को स्वच्छ और स्वस्थ बनाए रखने के लिए उनका प्रबंधन कैसे किया जाए। ऐसा करने से हम प्रतिदिन उपयोग में लाए जाने वाले संसाधनों को समझ सकेंगे और उनके सदुपयोग की ओर अग्रसर हो सकेंगे। इस पृष्ठ पर एक चित्र है। चित्र में एक बढ़ई बर्तन बना रहा है। साथ ही पास में बैठी उसकी लड़की बर्तनों पर पेंट कर रही है और लड़का बर्तनों को देख रहा है। इस चित्र में पेड़-पौधे, पर्वत और झरने भी हैं। शिक्षकों के लिए ये इकाई हमारे आसपास की वस्तुओं के बारे में है। इसमें दी गई प्रमुख अवधारणाओं का वर्णन निम्नलिखित है। अध्याय 10 वस्तुओं की दुनिया अध्याय हमें अपने आसपास की वस्तुओं का पता लगाने में सहायता करता है। वस्तुओं को बारीकी से देखकर ये जानने में सहायता करता है कि वो किस चीज से बनी है और कहाँ से आई हैं। ये हमें ये जानने में भी सहायता करता है कि कौन सी वस्तुएँ प्रकृति से प्राप्त हो रही हैं और कौन सी बनाई गई हैं। इसके अलावा हम विभिन्न सामग्रियों के विविध गुणों का भी पता लगाते हैं। अध्याय 11 कैसे बनी ये वस्तुएँ? अध्याय हमें विभिन्न सामग्रियों और उनके उपयोग के बारे में सीखने में सहायता करता है। हम ये पता लगाते हैं कि प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग करके किस प्रकार घरों का निर्माण किया जाता है और लोग किस प्रकार नए-नए डिजाइन तथा शैलियों को अपनाते हैं। इसके अतिरिक्त हम हमेशा सुरक्षा नियमों का पालन करने के महत्व पर चर्चा करते हैं। अध्याय 12 क्या और कैसे करें इसका? अध्याय कचरे के निस्तारण, कूड़े को निर्धारित स्थानों पर डालने और उसे सही ढंग से छांटने के महत्व पर जोर देता है।
ये पुनर्चक्रण और पुनः उपयोग के महत्व का भी वर्णन करता है। ये अध्याय हमें अपने घरों और आस पड़ोस में स्वच्छता बनाए रखने के तरीकों से परिचित करता है। उपहार लपेटने के लिए समाचार पत्रों या पुराने कपड़े का उपयोग एक पर्यावरण अनुकूल पद्धति है, जो अपशिष्ट यानी कचरा, अनुपयोगी पदार्थ को कम करती है और संसाधनों का संरक्षण करती है। ऐसी वस्तुओं का रचनात्मक उपयोग करके हम न केवल अपना अपशिष्ट कम करते हैं, बल्कि अपने उपहारों में एक व्यक्तिगत जुड़ाव की अनुभूति भी जोड़ देते हैं। विभिन्न सामग्रियों जैसे धातु, लकड़ी, कांच, प्लास्टिक, मिट्टी आदि से बनी अलग-अलग तरह की चीजों को एकत्र करके प्रदर्शित करें। शैक्षणिक भ्रमण या आगंतुकों से बातचीत। किसी स्थानीय खिलौने बनाने वाले आदि से बातचीत के लिए मुलाकात का आयोजन करें या उन्हें बच्चों से बात करने के लिए विद्यालय में आमंत्रित करें। सूखे और गीले कचरे को अलग-अलग करने और उन्हें अलग-अलग कूड़ेदान में डालने को प्रदर्शित करें, जैसे दोपहर के खाने के बाद। ये सुनिश्चित करें कि बच्चों ने दस्ताने तथा मास्क पहने हुए हों। इस पृष्ठ पर नीचे एक चित्र है जिसमें एक लड़की कूड़ेदान में बोतल डाल रही है। कूड़ेदान में कूड़ा पड़ा है और उसके आसपास भी कूड़ा बिखरा पड़ा हुआ है। अभी आप सुन रहे थे कक्षा तीन की पर्यावरण अध्ययन की ध्वनि पाठ्यपुस्तक हमारा अद्भुत संसार। वाचन स्वर प्रवीण शर्मा, ध्वनियांकन विकास सांगवान, निर्माण सहयोग सुरेंद्र कुमार, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.